हेलो जय श्री राम एवरीवन।
हेलो जय श्री राम एवरीवन।
दोस्तों ये वीडियो का पार्ट टू है, एग्रीकल्चर बिजनेस का पार्ट टू वीडियो है। पार्ट वन वीडियो भी हमने ऑलरेडी बना दिया है, तो उस वीडियो में काफी ज्यादा बिजनेस आइडियाज हो रहे थे, काफी ज्यादा एग्रीकल्चर में बिजनेस आप कर सकते हैं। तो कुछ बचे हुए जो हमारे फेवरेट हैं वो भी इस वीडियो में कवर कर रहे हैं। वैसे इसके अलावा भी कई सारे बिजनेस है, लेकिन अभी फिलहाल इन दो वीडियो पे फोकस है। तो क्योंकि उस लास्ट वाली वीडियो में हमने प्रॉमिस किया था कि पार्ट टू भी लाएंगे, तो ये पार्ट टू हम बना रहे हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
शुरू करते हैं। तो दोस्तों हमारे इस वीडियो का सबसे पहला बिजनेस आइडिया है poultry farming. जी हाँ दोस्तों, मुर्गे और अंडों का आज डिमांड काफी बढ़ता ही जा रहा है दोस्तों, और इसके चलते आप आराम से अपने खेत में या फिर अपने कोई से भी खाली जमीन में poultry farm बनाकर poultry farming कर सकते हैं दोस्तों, और इससे भी आप काफी ज्यादा मुनाफा कमा सकते हो दोस्तों। तो दोस्तों poultry farm आपकी कैपेसिटी के हिसाब से बनाया जाता है। जैसे कि आपने poultry farm बनाया वो मुर्गियों के हिसाब से बनाया जाता है। जैसे कि आपने poultry farm दस हजार मुर्गियों का poultry farm बनाया तो उसमें आपकी ज़्यादा इन्वेस्टमेंट लगेगी। आपने बीस हज़ार का बनवाया उसमें और ज़्यादा, आपने तीस हज़ार का बनवाया और ज़्यादा उसमें इन्वेस्टमेंट लगेगी। तो आपको ये स्टार्टिंग में तो आपको सबसे पहले छोटा poultry farm बनवा लेना है, उसके बाद आप अपग्रेड करते करते आप ज़्यादा मुर्गियों का फार्म बनवा सकते हैं। होता क्या है दोस्तों कि आप मुर्गी चिक्स लाते हैं, जैसे कि तीन चार दिन के पाँच दिन के चिक्स लाते हैं, आप उसको अपने फार्म में रखते हैं, उनको न्यूट्रिशन देते हैं, उनको खाद देते हैं, उनको पानी देते हैं, उनकी देखरेख करते हैं, फिर वो बड़ी हो जाती है, काफ़ी बड़ी हो जाती है, फिर वापस से उसे आप बेच देते हैं। आप चाहे तो आप डायरेक्ट कस्टमर को भी बेच सकते हैं या फिर किसी बड़ी कंपनियों में भी इसे डायरेक्ट आप सेल आउट कर सकते हैं दोस्तों। और यकीन करिए दोस्तों, इससे भी काफ़ी मुनाफा कमा सकते हैं। हाँ, हमारे जो काफ़ी सारे व्यूवर्स को ये जो poultry farming का बिजनेस है, मांस हो गया या फिर अंडे हो गए, उनको इनसे पसंद नहीं है, तो मैं माफ़ी चाहूँगा, लेकिन हम इस वीडियो में हम सारे बिजनेस आइडिया कवर कर रहे हैं। आपको जो भी पसंद आए वो आप इस्तेमाल कर सकते हैं दोस्तों। और दोस्तों आज काफ़ी सारी टेक्नोलॉजी आ गई है, मतलब poultry farming के अंदर काफ़ी सारी टेक्नोलॉजी आ गई है, ऑटोमेटेड सिस्टम आ गया है। जैसे कि आपकी मुर्गियां है, आपको मुर्गियों को खाना ऑटोमेटिक मिलता जाएगा, किसी लेबर की जरूरत नहीं पड़ती, क्योंकि poultry farming में लेबर की बहुत ज़्यादा जरूरत पड़ती है और वो बहुत ही ज़्यादा डिसएडवांटेज है poultry farming में। तो एक ऑटोमेटेड सिस्टम भी आप ला सकते हैं। हाँ, हालांकि उसमें भी इन्वेस्टमेंट लगेगा, लेकिन अपग्रेड करने के बाद उसमें टेक्नोलॉजी लाकर आप ऑटोमेटेड खाना दे सकते हैं, ऑटोमेटेड पानी दे सकते हैं, उनकी ऑटोमेटेड देखरेख कर सकते हैं। तो आप ये भी अपग्रेड कर सकते हैं और काफ़ी मुनाफा poultry farming में आप कमा सकते हैं। और दोस्तों आज तो हम ट्राई कर रहे हैं कि हम poultry farming के ऊपर एक A to Z dedicated video बनाने वाले हैं। वहां पर poultry farm पर विजिट करने वाले हैं, वहां पर कैसे आप सेटअप करते हो, मुर्गियों की कितनी देखरेख कैसे की जाती है, लेबर कॉस्ट कितनी आती है, मेंटेनेंस कैसे कर सकते हैं, फ़ायदा कितना होता है, वहाँ पर हम जो ओनर होगा वहाँ का उसको इंटरव्यू लेने वाले हैं और बातचीत करने वाले हैं, काफ़ी बातचीत करने वाले हैं poultry farming पे। अगर आपको वो वीडियो चाहिए तो नीचे कमेंट सेक्शन में लिखकर ज़रूर बताइएगा।
दोस्तों अगला एग्रीकल्चर बिजनेस आइडिया है जो ना केवल आपको पैसे कमा के देगा बल्कि आपकी ज़मीन के जो वाटर लेवल है उसको भी इंक्रीज करेगा। दोस्तों मैं बात कर रहा हूँ मछली पालन की। दोस्तों आजकल तो मार्केट में ऐसी कई सारी कंपनीज है जो आपको मछलियों का सीड प्रोवाइड करती है, उनको खाना खिलाना है, किस टाइम पे देना है, वो सब प्रोवाइड कर दिए और आप उनको मतलब सिर्फ उनकी ग्रोथ करके आपको माल भी उन्हीं कंपनी को बेच देना है। हमारे इधर दोस्तों मतलब हमारे एरिया के मैं बताऊँ, हमारे गाँव के भी कई सारे लोगों ने मतलब एक एक दो दो फार्म बना लिए इस तरीके और काफ़ी अच्छा कमा रहे हैं वो। तो वो क्या करते हैं दोस्तों, एक कंपनी है जो उन्होंने फार्मर्स से और इनसे टाई अप कर रखा है, कॉन्ट्रैक्ट करा है दो दो साल का, जिसमें फार्मर क्या करते हैं, फार्मर मतलब अपना पॉन्ड जो रहता है पॉन्ड तैयार करवा लेते हैं उनकी ज़मीन में, जिसके बाद जो कंपनी का ओनर रहता है वही सीड प्रोवाइड करता है, कितनी मात्रा में कब कौन सा खाना देना है वो भी प्रोवाइड करता है, आपको मंथली जो आपका रेंट होता है ज़मीन का वो भी देता है और जो माल है वो भी खरीद लेता है। और आप चाहें तो जो माल आपका है वो किसी दूसरे को भी बेच सकते हैं। अगर आपके एरिया में ज़्यादा मछली का खपत होती है, ज़्यादा लोग मछली खाते हैं, तो अभी मध्य प्रदेश में हमारे इधर तो ज़्यादा खाते नहीं, तो वो कंपनी हमसे खरीद कर ले जाती है। और दोस्तों अगर आपने सही साथ इसकी खेती करी, आपने फुल नॉलेज से और फुल डेडिकेटेड होकर इसकी farming करी, सब कुछ सही रहा, प्रभु ने भी आपका साथ दिया, तो आप एक सीजन में दोस्तों इससे दस दस बीस बीस लाख का भी प्रॉफिट कमा सकते हैं, depending upon the size of your pond. आपकी जो तालाब रहेगा उसकी साइज के ऊपर भी ये निर्भर करता है, क्योंकि छोटे तालाब में कम मछली पालन का उत्पादन होगा, बड़े में ज्यादा होगा।
बिल्कुल।
लेकिन अगर आपने सही सीड, सही वेराइटीज और सही लोगों के साथ काम करा, तो सही नॉलेज के साथ काम करा, सही माइंडसेट के साथ काम करा, तो काफ़ी अच्छा प्रॉफिट इससे कमा सकते हैं।
और मुर्गी फार्म में भी कुछ इसी प्रकार का आपको देखने को मिल जाता है। तो दोस्तों हमारा अगला बिजनेस आइडिया है वो है मिट्टी की जांच करवाने की लैब। दोस्तों जी हाँ दोस्तों, आप अपने शहर में या फिर अपने गांव में या फिर अपने छोटे कस्बों पे ये लैब आप खोल सकते हैं और काफ़ी मुनाफा कमा सकते हैं। क्योंकि दोस्तों जैसा कि आपको पता है कि आपके खेत की मिट्टी आपके फसल के उत्पादन पर काफ़ी प्रभाव, प्रभाव डालती है और हमने हमारी कई सारी वीडियोस में आपको बताया है कि आपको किसी भी फसल को बोने से पहले आपकी अच्छे से मिट्टी की जांच करानी चाहिए, आपके किसी भी लैब में जाकर मिट्टी की जांच करानी चाहिए। तो आप ये मिट्टी की जांच, Soil testing है दोस्तों, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है किसी भी फसल के लिए, किसी भी फसल को बोने से पहले। क्योंकि दोस्तों आज देश का हर किसान जागरूक हो रहा है, सबके हाथ में एक स्मार्टफोन होता है जिससे वो टेक्नोलॉजी के बारे में भी जान सकता है। तो ऐसे में आप आपके शहर में एक Soil testing का लैब खोलकर आप काफ़ी अच्छा मुनाफा कमा सकते हैं। इसके बाद आप किसानों को बता सकते हैं कि आपके सॉइल में ये कमी है, ये न्यूट्रिशन की कमी है, तो आपको ये न्यूट्रिशन देना चाहिए, ये फर्टिलाइजर्स का उपयोग करना चाहिए, ये आपको खाद देना चाहिए। तो ये सभी चीज़ें आप Soil testing से आपको आप बता सकते हैं किसानों को। इसके बाद दोस्तों आप पीएच मान भी आप बता सकते हैं कि आपकी भूमि का पीएच मान कितना होना चाहिए, क्योंकि दोस्तों अलग-अलग फसल के लिए जो पीएच मान होता है वो अलग-अलग उपयुक्त माना जाता है। तो इसीलिए दोस्तों आपको किसानों से भी पूछना होगा कि आप कौन सी फसल बोना चाहते हैं, तो उसके हिसाब से आपको पीएच मान को मेंटेन करके चलना होता है। तो ये भी काफ़ी अच्छा स्कोप है आपको बिजनेस का दोस्तों, आपके agriculture business में।
दोस्तों हमारा अगला बिजनेस एग्रीकल्चरल आइडिया है वो है पशुपालन। जो लोग करते हैं उनके लिए आप बीज, चारा यानी कि पशु आहार बना सकते हैं। दोस्तों अगर आप चाहें तो आजकल तो काफ़ी छोटी-छोटी मशीनें आ जाती हैं जिससे आप अपने घरों पे आसानी से पशु आहार बना सकते हैं, सुदाना बना सकते हैं, खली बना सकते हैं, छोटे स्तर पर स्टार्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आप ये करेंगे ना और आप ग्रामीण इलाके में तो अपने आसपास के मार्केट को टारगेट करिए, अच्छी क्वालिटी का आप और कम मार्जिन में स्टार्टिंग में कम मार्जिन के साथ स्टार्ट कीजिए धंधा, तो जिससे आज आपका ग्राहक बनेंगे, ग्राहक जुड़ेंगे, जिसके साथ जैसे जैसे लोग आपके प्रोडक्ट के आदी होते जाएंगे तो आप प्राइस भी बढ़ा सकते हैं, अपना मार्जिन बढ़ा सकते हैं उसमें। और ये कई सारी बड़ी कंपनीज, कॉर्पोरेट कंपनीज ये प्रीमियम मॉडल लाती है, जैसे कि अपन जियो देख सकते हैं। जियो ने फ्री में इंटरनेट बांट बांट के सात आठ महीने इंटरनेट फ्री में बांट के लोगों को लत लगाई, फिर धीरे धीरे प्राइस इकट्ठा मतलब प्राइस बढ़ाना, पैसा लेना चालू किया। तो सेम चीज़ आप भी कर सकते हैं अगर आपका मार्केट में प्रोडक्ट अच्छा चल सकता है तो। और साथ साथ अगर आप और अच्छे लेवल पर, बड़े लेवल पर करना चाहते हैं तो आप डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क भी अपना बना सकते हैं, लोगों को एजेंसी या डीलरशिप दे सकते हैं। दोस्तों ना केवल आप पशु आहार बना सकते हैं, ना केवल आप भैंसों गायों के लिए बना सकते हैं, बल्कि चाहें तो आप फिर जैसे जैसे आपकी एक्सपर्टीज, आपको नॉलेज होती जाए इस फील्ड में, धंधा अच्छा चलता जाए, कैश फ्लो अच्छा हो रहा है, तो आप जो कैल्शियम होते हैं कैल्शियम बना सकते हैं। जिसके बाद अलग-अलग पशुओं के लिए, जैसे के लिए जैसे अपना मुर्गी फार्म, poultry farm होता है, वहाँ पे अलग चारा यूज़ होता है, तो उनके लिए अलग बना सकते हैं, अलग आहार बना सकते हैं। तो दोस्तों ये जो फील्ड है पशु आहार की, इसमें काफ़ी अंदर तक डीप तक जा सकते हैं और अलग-अलग प्रोडक्ट्स आप बना सकते हैं। तो आप ये ट्राई कर सकते हैं छोटे स्तर से।
दोस्तों अगला जो बिजनेस आइडिया है वो है औषधीय जड़ी बूटियों की खेती। जी हाँ दोस्तों, औषधीय जड़ी बूटियों की खेती करके भी आप काफ़ी अच्छा मुनाफा कमा सकते हैं। औषधीय जड़ी बूटियाँ जैसे कि अश्वगंधा, जैसे कि हमने भी उगा रखी है, अश्वगंधा औषधीय मानी जाती है, सफ़ेद मूसली है और हल्दी है, वो भी हमने भी अभी हमारी वीडियोस में भी आप देखते हैं। तो आप ये औषधीय फसल का खेती करके काफ़ी अच्छा मुनाफा कमा सकते हैं। आप अपने खेत में औषधीय फसल लगाइए, उसे उगाइए, उसे ग्रो करिए, उसे हार्वेस्ट करने के बाद अपने खुद ही उसे प्रोसेस भी कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, अपन खुद ही छोटी मोटी प्रोसेस करने के बाद किसी बड़ी कंपनियों से टाई अप करके उसे आप डायरेक्टली सेल कर सकते हैं और ना कि आप मंडियों में ना बेचें, डायरेक्टली आप बड़ी कंपनियों में टाई अप करके उसे डायरेक्टली आप बेच सकते हैं औषधीय जड़ी बूटियों की खेती करके। दोस्तों, औषधीय फसलों की आज काफ़ी ज़्यादा डिमांड है, क्योंकि आज इन्वायरमेंट ही ऐसा है, आज वायरसेस आ रहे हैं, पता नहीं कितने प्रकार की बीमारी आ रही है हमें, तो औषधीय जड़ी बूटियों की काफ़ी ज़्यादा डिमांड बढ़ती ही जा रही है, कम नहीं हो रही है दोस्तों, बढ़ती ही जा रही है। तो इस तरह से औषधीय जड़ी बूटियों की सप्लाई कर कर भी आप काफ़ी ज़्यादा मुनाफा कमा सकते हैं। जैसे कि आप हल्दी के एग्जाम्पल लेते हैं, हल्दी आपने बोई, हल्दी को उगा ली, हल्दी को फिर हार्वेस्ट कर लिया, फिर हल्दी को आप खुद प्रोसेस करिए। प्रोसेस जैसे कि उसे सुखाइए, उसे उबालिए, उसे प्रोसेस करिए, उसके बाद कलर करके उसे आप डायरेक्टली उसे पीस लीजिए, मिक्सर बनाकर डायरेक्ट आप उसे कंपनियों में बेचिए, आप ज़्यादा मुनाफा कमाएंगे। जितने ज़्यादा आप प्रोसेस करेंगे फसलों को, उतना ही ज़्यादा आपको मुनाफा मिलेगा दोस्तों। तो इस तरह से भी आप अच्छा खासा बिजनेस क्रिएट कर सकते हैं, मुनाफा कमा सकते हैं।
दोस्तों अगला एग्रीकल्चर जो बिजनेस आइडिया है वो काफ़ी ज़्यादा प्रॉफिटेबल हो सकता है, क्योंकि जो रॉ मटेरियल को जो आप खरीदेंगे और उसको प्रोसेस करेंगे, प्रोसेस करने के बाद जो बेचेंगे, तो रॉ मटेरियल खरीदने के और प्रोसेस करने के बाद दोनों की प्राइस में काफ़ी ज़्यादा अंतर आ जाता है, तो आपका मार्जिन काफ़ी ज़्यादा बनता है इसमें। दोस्तों मैं बात कर रहा हूँ मसाले की प्रोसेसिंग की, Spices processing की। आप जिस भी क्षेत्र में हो, आप कोई से भी क्षेत्र में हो, आपके यहाँ कोई सी भी जो मसाले की खेती है, जैसे कि आप ऐसे क्षेत्र में जहाँ हरी मिर्च ज़्यादा होती है, तो हरी मिर्च जब लाल भी होगी तो लाल मिर्च को खरीद के उसको पीस के उसकी प्रोसेसिंग करके अपने ब्रांड नेम के अंदर उसको बेचिए। लाल मिर्च ऐसी चीज़ है, अगर आप क्वालिटी मेंटेन करेंगे, लोगों का धीरे धीरे ट्रस्ट जीत लेंगे, तो आप मतलब लोग इतना ब्रांड भी प्रीफर नहीं करते लाल मिर्च में और इन ऐसी चीज़ों में। टर्मरिक की जगह यानी कि हल्दी की खेती करें तो उसकी प्रोसेसिंग करके उसको बेच दो। तो इस तरीके से आप प्रोसेसिंग करिए, मतलब आपके क्षेत्र के अनुसार, और चाहें तो आप बाहर से भी रॉ मटेरियल मंगवा कर खुद प्रोसेस करके बेच सकते हैं। अब ये थोड़ा लो इन्वेस्टमेंट से भी स्टार्ट हो सकता है, क्योंकि मसालों की मैन्युफैक्चरिंग के लिए सबसे पहले आपको दो चीज़ों की ज़रूरत होनी चाहिए। पहले तो आपको एक राइट मसाला, कितना मात्रा में कौन सा इंग्रेडिएंट लेना है, कितना क्या लेना है, तो वो अच्छी मात्रा में आपको जानकारी होनी चाहिए। दूसरी चीज़ जो है वो है कि लाइसेंस है, तो इसमें ज़्यादा कोई आपको गवर्नमेंट की तरफ से परमिशन नहीं लेनी चाहिए, लेनी पड़ती। आपको सिर्फ सिंपल एक एफ एस एस I का जो फूड लाइसेंस होता है वो लेना पड़ता है, जो कि आप सिंपली ऑनलाइन टाइप करेंगे F S S I food licence apply in India, आप ऐसा सर्च करके टाइप करेंगे, आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं और कुछ हफ्तों के अंदर आपके हाथों में वो लाइसेंस होगा। तो और ज़्यादा रुपए भी नहीं लगता इस लाइसेंस को बनवाने के लिए, तो आप आसानी से ये लाइसेंस भी बनवा सकते हैं। और थर्ड चीज़ है प्रोसेसिंग यूनिट। तो आप फाइन तरीके से आज काफ़ी अच्छे अच्छे मतलब पल्वलाइजर मशीन आ जाती है जिसमें आप हर तरह के मसाले पीस सकते हैं, हल्दी से लेके धनिया से लेके लाल मिर्च तक। और इनकी कीमत भी दोस्तों लगभग पचास हज़ार से डेढ़ लाख के बीच में होती है, डिपेंडिंग अपॉन their capacity, उनकी कैपेसिटी कितनी ज़्यादा है पीसने की प्रति घंटा।
हम्म।
तो इन चीज़ों के हिसाब से आप प्रोसेसिंग करके बेचेंगे और अच्छी पैकेजिंग करके बेचेंगे। पैकेजिंग का भी मतलब ध्यान रखना, जो दिखता है वही बिकता है, भारत में तो बिकता है, दुनिया का पता नहीं, और हर जगह चलता है। वैसे जो दिखता है वही बिकता है। और प्राइस भी मतलब काफ़ी ज़्यादा मार्जिन होता है मसालों में, तो यार तो अच्छा अर्न कर सकते हैं अगर आपने एक बार मार्केट अच्छी बना ली।
और ना केवल आप लाखों, इससे करोड़ों रुपए का, अरबों रुपए का भी बिजनेस बना सकते हैं।
बिल्कुल।
एम डी एच महाशय धर्मपाल गुलाटी कुछ ऐसा ही नाम था उनका, जो बुजुर्ग थे, काफ़ी इंस्पायरिंग पर्सनालिटी है वो।
हाँ।
तो वो उन्होंने मतलब उनकी मसालों की समझ को लेकर उन्होंने इतनी बड़ी कंपनी खड़ी कर दी जिनका सालाना रेवेन्यू हजारों करोड़ों का होता है।
हाँ।
तो आप भी कर सकते हैं अगर वो भी कर सकते हैं, क्योंकि महाशय धर्मपाल गुलाटी जी ने भी दोस्तों मतलब ज़्यादा कोई एजुकेशन में नहीं उखाड़ा था। आप भी कर सकते हैं, बस कंटिन्यूसली सीखते रहिए, इंप्रूव करते रहिए, अपग्रेड करते रहिए।
दोस्तों अगला जो बिजनेस आइडिया है वो है दोस्तों ड्रोन बिजनेस। जी हाँ दोस्तों, आप ड्रोन खरीद कर ड्रोन बिजनेस भी कर सकते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि ये जो ड्रोन होता है वो करता क्या है। सबसे पहला काम करता है ड्रोन farming, वो करता है अपनी फसलों को मॉनिटरिंग। जी हाँ दोस्तों, आपकी फसल को मॉनिटर करता है कि आपके फसल में क्या क्या रोग लग रहे हैं, उसका नियंत्रण क्या होना चाहिए, आपकी फसलों में कौन सा खाद देना चाहिए, कौन कौन सा खाद देना चाहिए, ये सभी प्रकार के जो अपने प्रॉब्लम्स होती है, ये सभी प्रकार की जो मॉनिटरिंग होती है, ये स्कैन करता है वो ड्रोन। स्कैन करके आपको बिल्कुल एनालाइज करके आपको बताएगा कि हाँ यार आपको इस सम-, ये समस्या है तो इस समस्या का नियंत्रण इस खाद से हो सकता है, तो आपको क्लियर बिल्कुल एक सिस्टमेटिक रिपोर्ट दे देता है वो आपको मॉनिटरिंग करके। दूसरा, दूसरा जो इसका यूज होता है ड्रोन का, वो पेस्टिसाइड छिड़काव का। जी अभी आपने देखा होगा कि आप जो पेस्टिसाइड छिड़काव करते हैं, दवाइयाँ छिड़काव करते हैं, तो वो 15-20 किलो का पंप टांग कर छिड़काव करते हैं। वैसे ही अगर आप इस ड्रोन का इस्तेमाल करके छिड़काव करेंगे तो आधे घंटे में, एक घंटे में ये काफ़ी जगह को कवर कर देता है, काफ़ी सा-, काफ़ी सारे जगह पर छिड़काव कर देता है ये, ये ड्रोन दोस्तों।
दोस्तों जो ड्रोन है वो मॉनिटरिंग करता है, यही नहीं करता कि रोग लग गया जिसके बाद आपको बताएगा, जबकि आपकी फसलों को आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के थ्रू, कंप्यूटराइज सिस्टम के थ्रू पूरी तरीके से अच्छे से स्कैन करता है, देखता है इसमें क्या लक्षण आ रहे हैं, उसके हिसाब से आपको बता देता है, भविष्यवाणी कर देता है। अपन नॉर्मल भाषा में कहूँ तो भविष्यवाणी कर देता है कि आपकी जो ये फसल इसमें आने वाले समय में इतने दिन में ये रोग अटैक कर सकता है।
हाँ।
तो आप पहले से अपनी तैयार रहते हैं अपने जो दवाइयाँ होती हैं, पेस्टिसाइड्स होता है उनको लेकर। जिसके बाद जो ड्रोन farming से दूसरी सबसे बड़ी जो आप फायदा होता है वो है प्रोडक्टिविटी, जहां आपको एक एकड़ के खेत को मतलब स्प्रे करने में, खाद देने में कई ज़्यादा बहुत मतलब घंटों लग जाते हैं, वहीं ड्रोन से आप पाँच मिनट दस मिनट में इस काम को कर सकते हैं।
बिल्कुल।
तीसरी चीज़ ये है दोस्तों कि आप ड्रोन के थ्रू जितना रिक्वायरमेंट है ना उतनी ही मात्रा में आप खाद और वो देते हैं, क्योंकि ये ऑटोमेटिक सिस्टम रहता है, ये देखता है कि कितनी मात्रा में जाना चाहिए, तो ये बात ड्रोन ऑटोमेटिकली सुनिश्चित करता है, तो आपका वेस्टेज नहीं होता, कम उपयोग होता है, जितनी ज़रूरत है उतनी उपयोग होता है, तो आपका पैसा भी बचता है।
हाँ। वेस्टेज नहीं होता।
जिसके बाद हाँ, हालांकि ये बात अलग है कि ड्रोन काफ़ी ज़्यादा महंगे आ रहे हैं, अभी पाँच लाख दस लाख की कीमत होती है उनकी, लेकिन कोई किसान अगर ड्रोन खरीदता है, उसकी ट्रेनिंग ले लेता है, जिसके बाद वो आसपास के किसानों के लिए ये काम कर सकता है, उनसे कुछ चार्ज कर सकता है, रुपए ले सकता है, उनकी फसल को मॉनिटर करने के बदले, उनको बताने के, जानकारी देने के बदले, तो आप ऐसे अच्छा मतलब मुनाफा कमा सकते हैं, क्योंकि साल भर किसान दवाई छिड़कते हैं, साल भर किसान खेती करते हैं, तो ये अच्छा बात है, आप कर सकते हैं इससे।
हाँ, मुनाफा कमा सका। और दोस्तों अगर आप ड्रोन farming के ऊपर और भी डिटेल में जानना चाहते हैं तो उसके ऊपर भी हमने एक डेडिकेटेड वीडियो बना रखी है। उस वीडियो का लिंक आपको आई बटन और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो इस वीडियो को आप ज़रूर देखिए दोस्तों। और दोस्तों आप चाहते हैं कि हमने जितने भी बिजनेस आइडिया आपके साथ शेयर करें उसके ऊपर भी हम एक डेडिकेटेड वीडियो बनाएं कि जैसे कि poultry farming, poultry farming होती क्या है, कैसे होती है, करना चाहते हो तो आप कैसे ए टू जेड आपको जानना है तो उसके ऊपर भी हम वीडियो लाएंगे दोस्तों। अगर आप नीचे कमेंट सेक्शन में एक भी कमेंट करेंगे तो उसके ऊपर भी हम वीडियो बना देंगे दोस्तों। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। आशा है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, इस वीडियो से आपको कुछ सीखने को मिला होगा दोस्तों।
और सबसे पहली बात, हमारे व्लॉग चैनल की लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, प्लीज़ आपके हाथ जोड़ता हूँ, आपके भाई हैं, प्लीज़ हमारे व्लॉग चैनल को सब्सक्राइब करें।
हम्म।
तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए इतना ही था। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, जय श्री राम।
जय भारत, वंदे मातरम, जय श्री राम।